what is up what's up guys thanks for watching another episode this is FUSH so आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले है OPPO के Reno series के दो फोन आने वाले हैं जिसमें से कि एक light version होने वाला है और एक होने वाला है pro version तो यहां पर हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर pro version के और जैसे कि इस वीडियो में बात करने वाले हैं इस ही कि तो चलिए स्टाट कर लेते हैं आज की वीडियो को इस वीडियो को साथ यह साथ आप मुझे फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर फोलो कर सकते हैं वरना आपको पता है ऐसे पाप हो जाएगा और नौरात रवी अब तो चालू हो उपर की तरफ जाता है और यहां पर इसका फायदा है यह है कि यहां पर आपको एक्ट प्लस देगी 19.5 इस तो 9 का एस्पेक्ट रेशियो है और साथ यसाथ आपको बैजल काफी कम देखने के लिए मिलेंगी साइट साइट में और चिन की बात करें तो चेन अभी भी हलकी सी बड़ी लगी लेकिन यहां पर कंपनी क्लेम करते हैं 93.1 पर स्क्रीन तो बोडी रेशियो और यहा वही फ्रेंट की बात अब बात कर लेते हैं तो बैक यहां पर आप देख सकते हैं मैटल की बैक देखने में लग रही है और यहां पर आपको ग्रेडियंट कलर देखने के लिए मिलेगा अब यहां पर आपको तीन कैमरास देखने के लिए मिलेंगे और कोई फिंगर पेंट प्रो केंदर देखने के लिए मिला है यहां पर जो आपको थर्ड कैमरा दिया गया है वो है एक टी ओएफ 3D कैमरा अब टी ओएफ कैमरे का काम होता है बुके मोड को काफी अच्छे तरीके से लेना है निकि डैप्थ प्रोवाइड करवाना है और साथ यहां पर लो लाइटिंग फोटो को भी इंप्रूव कर देता है तो यहां पर आपको सैंपल इमेजिस देख सकते हैं यह ओपो की तरफ से प्रोवाइड करवाई गई है और प्रोवाइड कर लगई है तो सेम हमें लगता है technology इसके अंदर भी देखने के लिए मिल सकते हैं क्योंकि यहां पर आप लो लाइटिंग फोटो देख सकते हैं और काफी ज्यादा अच्छी लग रही है यहां पर कैमरे की और बात करें तो 10x zooming देखने के लिए जो कि hybrid zooming होने वाली है और digital zooming की बात करें तो आपको 50x दिजिटल देखने के लिए मिल सकते जैसे के में वावे P30 Pro में देखने के लिए मिली है तो यार मज़ा जाएगा से दूसरे के घर में देख लो कि क्या बना रहा हूँ इसे दिवारों को पार करके नहीं देखेगा खिडिकी में से जहांकना पड़ेगा तो अभी बात कर लेते हैं कुछ और फीचर्स की तो यहां पर आपको 4000 mAh की बैटरी देखने के लिए मिलेगी वूक चार्जिंग 3.0 तो आपका फोन ऐसे तरकता बड़कते जल्दी चार्ज हो जाएगा अब मैं एक बात और बताना चाहूंगा भी तक यह कंफर्म नहीं कि आपको Type-C चार्जिंग पोर्ट देखने के लिए मिलेगा या Type-B चार्जिंग पोर्ट देखने के लिए मिलेगा तो अब बात कर लेते हैं इस फोन के SOC की तो इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा Snapdragon 855 जो कि एक flagship level processor है और यार काफी खतरनाक processor है और साथी साथ यही नहीं इस फोन के अंदर आपको liquid cooling और copper tube का भी option देखने के लिए मिलेगा जो कि आपके phone को heat होने से बचाएगा तो आप ऐसे मस तरीके से game खेल सकते हैं इसके अंदर तो यह phone काफी ज़्यादा खतरनाक आने वाले ओपो की तरफ से और ओपो का Find XVR काफी ज़्यादा खतरनाक था अगर मैं हारा कल हुआ बेसा हारा कल मैं गिर के फिर से उठने को हूँ बात ये बतारा कल की कल का क्या भरोसा कल को किसने परोसा जितने भी है काम छूटे आज ही निवटारा कल मैं जारा कल दूर परसो देखना है जग मुझे अब मुझे देसलहा भी सब मुझे बेगुनहा मि अजय मुचिछ अजया